Hello everyone, this is Rajeshwari. Today we'll study the sentence. वाक्य। Sentence का हिंदी में हिंदी में बोलते हैं वाक्य। हम बोलने और लिखने पढ़ने में वाक्यों का प्रयोग करते हैं। ये वाक ये वाक्य ऐसे शब्द समूह होते हैं जिनका पूरा पूरा अर्थ निकलता है तथा जिसमें एक निश्चित शब्द क्रम होता है। जैसे कि he is reading a book मतलब वह पुस्तक पढ़ रहा है। कम हियर, यहाँ आओ। यहाँ पे एक एक वाक्य का अर्थ हमें समझ में आ रहा है। What is your name, तुम्हारा नाम क्या है। टुडे इज़ संडे, आज रविवार है। स्टॉप राइटिंग, लिखना बंद करो। लिसन, सुनो। थैंक यू, आपको धन्यवाद। ये सब एक एक वाक्य है। एक वर्ड क्यों ना हो, वो भी एक शब्द में भी हम उसको वाक्य कहते हैं। जैसे कि लिसन, ये भी एक वाक्य है। उसी तरह से शब्द वाक्य बहुत प्रकार के हैं। हम यहाँ पे चार प्रकार के वाक्य पढ़ेंगे, ठीक है। जैसे स्टेटमेंट, स्टेटमेंट्स मतलब कथा कथनात्मक, मतलब हम जो बातें करते हैं नॉर्मल लाइफ में, वही नॉर्मल बातें, उसको कथनात्मक बोलते हैं। जो कथा हम बात करते हैं इसे, मतलब राम इज़ ए बॉय, राम एक लड़का है। India is a great nation, Bharat एक बहुत अच्छा देश है। He runs, he runs fast, वो जोर से दौड़ रहा है। I don't like him, मैं उसको पसंद नहीं करती। He has no money, उसके पास पैसा नहीं है। नोबडी वाज देयर, वहाँ पे कोई नहीं है। ये सारे एक एक वाक्य है। तो हम ये नॉर्मल स्टेटमेंट, ये सारे वाक्य वाक्य नॉर्मल है, इसलिए इसको कथनात्मक वाक्य बोला जाता है। अभी हम बात करेंगे इंटरोगेटिव मतलब प्रश्नवाचक वाक्य। प्रश्नवाचक मतलब जिस वाक्य को हम सवाल पूछने में यूज़ व्यवहार करते हैं उसको हम इंटरोगेटिव वाक्य मतलब प्रश्न, प्रश्नवाचक वाक्य बोलते हैं। जैसे व्हाट्स योर नेम, तुम्हारा नाम क्या है? वाई आर यू लेट, तुम्हें देर क्यों हो गई? आर यू इन टाइम, क्या आप समय पर हैं? इज she not pretty, क्या वो सुंदर नहीं है? Have you not done your work, क्या तुमने अपने काम नहीं किया? Was he not present here, क्या वह वहाँ उपस्थित नहीं था? ये सारे वाक्य प्रश्न, प्रश्न सवाल पूछते हैं। ये सारे क्वेश्चन जो भी सेंटेंसेस है यहाँ पे हम जो भी वाक्य है यहाँ पे सारे प्रश्न पूछते हैं। इन सारे सेंटेंस में से हम कुछ सवाल देख रहे हैं, इसीलिए ये सारे वाक्य प्रश्नवाचक वाक्य बोलते हैं। ओके, अभी हम पढ़ाई करेंगे इम्परेटिव, आदेश, आदेशात्मक, मतलब जो हम इन वाक्यों में आज्ञा, प्रार्थना, निवेदन, निर्देश आदि का भाव रहता है। जैसे ब्रिंग द बुक, पुस्तक लाओ। गेट योरसेल्फ रेडी, तैयार हो जाओ। Please do me a favour, मेरे पर एक कृपा, कृपा कीजिए। डोंट मेक ए नॉइज, शोर मत करो। बी साइलेंट, शांत रहिए। Don't tread on the grass, घास पर मत चलो। ये सारे शब्द इम्परेटिव है, आदेशात्मक वाक्य है, इसीलिए ये सबको हम आदेश भाव से यूज़ करते हैं। अभी हम पढ़ा पढ़ेंगे एक्सक्लेमेटरी शब्द वाक्य। एक्सक्लेमेटरी मतलब विस्मयादिबोधक, मतलब जिस स-, जिस वाक्य से हमें आश्चर्यचकित होना पड़ता है, उस, उस वाक्य से हम आश्चर्य होते हैं, उसी ला-, उसी वाक्य को हम एक्सक्लेमेटरी बोलते हैं। जैसे हाउ ब्यूटीफुल, कितना सुंदर। व्हाट ए सरप्राइज, कितना आश्चर्यजनक। ओ हाउ ट्रैजिक, हाय कितना, कितना दुखद। अलास ही इज डेड, हाय वह मर गया।
ये सारे शब्द, ये सारे लाइंस विस्मयबोधक है, इसीलिए ये सारे शब्द को वाक्य को हम एक्सक्लेमेटरी बोलते हैं। अभी हम सेंटेंस का पूरा चैप्टर ख़त्म कर लिए। आपको कुछ क्वेश्चन है तो फिर आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। Thank you.